नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार आपके अपने YouTube channel DK DigitalCash में। तो दोस्तों यहाँ पर पाई चैट रूम के अंदर जो है, जो पाई की तरफ से कोर टीम मेंबर है उनकी यहाँ पर चैट हुई है किसी पाइनियर के साथ में, और इस पाइनियर, इस चैट के अंदर दोस्तों जो भी डिस्कशन हुआ है वो इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, देखने और समझने वाले हैं कि क्या इस चैट के अंदर बातें हुई हैं और क्या हमको अपडेट जो है इन चैट्स के थ्रू मिला है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और साथ ही साथ जिन दोस्तों ने चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके रखिएगा, जिससे कि आप लोगों को यहाँ पर डेली बेसिस पर जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स दी जाती हैं या क्रिप्टो से रिलेटेड जितनी भी नई नई अपॉर्चुनिटीज़ और प्लेटफॉर्म जो है फ्रेंड्स यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं वो आप लोगों तक तुरंत पहुँचे। तो बढ़ते आगे दोस्तों और यहाँ पर बात करते हैं हम इस चैट के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले जो नाम है वो है बाइट बीटर का, और इसके बाद यहाँ पर एडवर्ड किंग। सो यहाँ एडवर्ड किंग की तरफ से लिखा गया है, is there any news when when the S D K will get an update and what features will be added to it next. यानी यहाँ पर कोई ऐसी खबर है कि एस डी के के अंदर कोई अपडेट आएगा एंड किस तरीके के नए फीचर्स जो है फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट टाइम हम लोगों को ऐड होते हुए दिखाई देंगे। तो इसका जवाब दिया है। अब सबसे पहले तो मैं इस, इस सवाल का आ, कुछ आपको मतलब समझा देता हूँ। यहाँ पर जो एस डी के की बात की जा रही है तो दोस्तों सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट यानी कि वो टूल जो कि किसी भी वेबसाइट और प्लेटफॉर्म के अंदर जो है आ, पाई पेमेंट और साथ ही साथ एक यूज़र और जो एक प्रोवाइडर है जो कि गुड्स और सर्विसेज प्रोवाइड करेगा, वेंडर मर्चेंट्स वगैरह, तो उन सभी को यहाँ पर एक मीडियम की तरह पे मीडियम की तरह दोस्तों यहाँ पर अलग-अलग सोर्सेज और टूल्स जो है वो प्रोवाइड करता है, जिसके ज़रिए जो है जो यूज़र्स हैं या जो बायर्स हैं वो यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं, उन्हें पाई कॉइन्स जो है पे कर सकते हैं और वहाँ पर अलग-अलग तरीके के फीचर्स जो है उनकी वेबसाइट उनकी ऐप्स के अंदर जो है यूज़ कर सकते हैं। तो ये उसी को लेकर के बात यहाँ पर कही गई है। चलिए इसके आगे जानते हैं यहाँ पर नेक्स्ट चैट में क्या कहा गया है। तो कैल्डेरा और उसके बाद Edward King, first time in three years I have seen a real person from Pi Network in a chat. यानी कि तीन साल में मैंने पहली बार यहाँ पर देखा है Pi network की तरफ से कोई एक रियल पर्सन जो चैट कर रहा है। I think it's great और मैं सोचता हूँ कि ये बहुत ही बढ़िया है। I hope you guys are planning on doing this weekly from now on. और मैं ये सोचता हूँ, मुझे ये उम्मीद है कि आप इस तरीके की प्लानिंग जो है वो डेली सॉरी वीकली बेसिस पर कर रहे हैं फ़िलहाल के टाइम से। And it is motivating to know, और ये काफ़ी ज़्यादा मोटिवेटिंग है, काफ़ी ज़्यादा जो है आप लोगों को मोटिवेट कर सकता है। To know there is a real people behind the scene, ये जानते हुए कि हमें यहाँ पर जो पीछे आई मीन जो पाई की जो भी चीज़ें हो रही हैं, टेक्निकल चीज़ें जो हो रही है, तो उसके पीछे जो भी है या Pi network पूरे प्रोजेक्ट के पीछे जो भी है वो एक रियल पर्सन है। तो ये जान करके एक अलग ही मोटिवेशन यहाँ पर मिल रहा है। इसके बाद आ, आगे लिखा गया है एडवर्ड कैंग की तरफ से, I hear you and your frustration, मैंने आपको सुना है और आपके फ्रस्ट्रेशन के बारे में भी सुना है। So again we are all working to improve our communication, हम सभी लोग यहाँ पर जो है कम्युनिकेशंस को इम्प्रूव करने के लिए काम कर रहे हैं आगे भविष्य के लिए। At the same time external coverage of Pi is important, और ठीक इसी समय दोस्तों यहाँ पर जो एक्सटर्नल कवरेज यानी कि जो बाहरी चीज़ें हैं, जो बाहर क्या हो रहा है, सो वो भी यहाँ पर इज़ इम्पॉर्टेंट हो जाता है। जैसा कि यहाँ पर बोला गया at the same time external coverage of Pi is important for the project, यानी कि सेम टाइम पर यहाँ पर जो एक्सटर्नल कवरेज है वो पाई के लिए, पूरे पाई प्रोजेक्ट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए। एंड शुडंट बी डिस्काउंटेड, और जो है ये बिल्कुल भी यहाँ पर डिस्काउंटेड नहीं होना चाहिए इन टर्म्स ऑफ प्रोग्रेस, यानी जो प्रोग्रेस कर रहे हैं उसको ध्यान में रखते हुए। इसके आगे यहाँ पर लिखा हुआ है thanks, yes we are looking to communicate on a weekly basis. हाँ, हम लोग जो है यहाँ पर वीकली बेसिस पर जो है बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं। And at least after the weekly home screen announcement, और यहाँ पर कम से कम जो है यहाँ पर हम इतना तो कर ही सकते हैं कि हर हफ्ते यहाँ पर कोई नई अनाउंसमेंट या नई अपडेट जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद डोरियन डी कोई पायनियर है, उन्होंने उसके बाद यहाँ पर लिखा है crypto Jing, so it's safe to say an S D K update is possible before the year is over. So यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा जो है सेफ होगा ये कहना कि जो एस डी के अपडेट है वो उसका उसकी संभावना हो सकती है इस साल के अंत तक या इस साल के अंत से पहले पहले। सो आगे लिखा हुआ है crypto Jing, wow that sounds nice, I am spinning round in a circle here, but now I can breathe again and to answers from core team makes a lot of hope. यानी कि uh, बहुत ही बढ़िया और ये बहुत अच्छे से जो है फ्रेंड्स आई मीन सुनने में जो अच्छा लगता है काफ़ी ज़्यादा। और यहाँ पर मैं यहाँ पर स्पिनिंग अराउंड यानी इन अ सर्कल हेयर, यहाँ पर जो सर्कल में है मैं उसके अंदर गोल गोल घूम रहा हूँ, but now I can breathe again, but फिर भी मैं यहाँ पर जो है दोबारा से सांस ले, ले सकता हूँ। And and to answer from C T, और साथ ही साथ जो स्कोर टीम की तरफ से जो भी जवाब हैं उसको आप लोगों तक एक उम्मीद बनाए रखने के लिए जो है वो पहुंचा सकता हूँ। So makes a lot of hope. इसके बाद यहाँ पर लिखा है डोरियन डी की तरफ से, a new feature should come but I don't know about a whole update. तो यहाँ पर कोई नया फीचर जो है वो, आ, आना चाहिए, पर मैं ये नहीं कह सकता कि कब तक ये जो नया अपडेट है वो आएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा है क्रिप्टो किंग की तरफ से ही, my question is why can't we have push notification through email. मेरा ये सवाल है कि दोस्तों यहाँ पर हम जो है हमारे पास में कोई पुश नोटिफिकेशन क्यों नहीं है थ्रू ईमेल, ईमेल के ज़रिए about the latest app developments and media coverage, यानी कि जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हो रही है और साथ ही साथ media coverage about Pi network. तो यहाँ पर ऐसा कोई नोटिफिकेशन, पुश नोटिफिकेशन, अ, जो कि ईमेल के ज़रिए प्रोवाइड किया जा सकता है, तो वो ऐसा क्यों नहीं है जिससे हमें ये पता चल सके कि यहाँ पर लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या है और इसके साथ साथ यहाँ पर जो मीडिया कवरेज है वो Pi network को लेकर के वो क्या है। So it would perhaps help bring some inactive folks to the mainstream, यानी कि इस तरीके की पहल और इस तरीके के फीचर वो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो लोग जो छूटते हुए जा रहे हैं Pi network के अंदर से, तो वो उन सभी को वापस लेकर के आ सकता है inactive folks to the mainstream, यानी कि जो मेन स्ट्रीम है वहाँ पर उन एक्टिव यूजर्स को यहाँ पर लाने में काफ़ी ज़्यादा सहायक, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। ओके, सो यहाँ पर मैं दोस्तों चेकआउट कर रहा था कि कहीं रिकॉर्डिंग जो है वो बंद तो नहीं हो गई। तो आगे लिखा हुआ है यहाँ पर दोस्तों, CryptoZing how compatible will Pi smart contracts in the future, यानी कि ये कितना ज़्यादा, अ, जो है कंपैटिबल होगा Pi, अ, Pi smart, अ, sorry, Pi smart contract के साथ भविष्य में, with Stellar smart contracts at the moment, और साथ ही साथ जो stellar स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है इस समय पर। So make it sense to work with them for preparing my dApps for Pi smart contracts in the future. So यहाँ पर इसका मतलब ये होता है कि यानी कि अगर हम इसके साथ में काम करते हैं बाय प्रिपेयरिंग माई डेप्स, यानी कि जो, अ, डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशन है उसको अगर मैं प्रिपेयर करता हूँ for Pi smart contracts in the future, यानी make it sense to work with them for preparing my dApps for Pi smart contracts in the future, यानी कि इसका मतलब ये, अ, जो है हम लगा सकते हैं कि यहाँ पर ये जो है वर्क करेगा, जो मेरी, अ, डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन है उसको पाई स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के साथ भविष्य में, अ, जोड़ने के लिए या फिर उसको जोड़ते हुए आगे उसको रन करने के लिए। इसके आगे यहाँ पर लिखा हुआ है क्रिप्टोजिंग की तरफ से, Bybiter you could integrate the Stellar S D K, यानी कि आप जो है यहाँ पर इंटीग्रेट कर सकते हैं stellar सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट अपनी ऐप्स के अंदर, and work with them now, और उसके साथ ही आप लोग यहाँ पर काम कर सकते हैं। This is how project that are making NFT, और इसी तरीके से जो ये प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर एन बना रहा है on testnet are doing it, और साथ ही साथ टेस्टनेट के ऊपर और साथ ही साथ ये कर भी रहा है। The restraint would be that you would need to work with the Stellar S D K functions, पर यहाँ पर जो है आपको जो है वर्क करना चाहिए stellar एस डी के फंक्शन के साथ। ऑपरेशंस डेट मैचेस, जो कि यहाँ पर मैच करे the version of the Stellar core, जो stellar कोर का वर्जन है उसके साथ, that is being run on the testnet और मेन नेट, और वो एस डी के और या stellar कोर जो कि यहाँ पर ऑलरेडी ये टेस्टनेट और मेन नेट के अंदर काम कर रहा है। इसके बाद बाइट बेटर में यहाँ पर जो है किसी ने कोई होगा और पाइनियर, तो उनकी तरफ से फिर आगे लिखा है एलिका रास ने, the problem is that developers are waiting also for updates. तो यहाँ पर मुश्किल ये है दोस्तों कि जो डेवलपर्स हैं वो भी यहाँ पर वेटिंग कर रहे हैं अपडेट्स के लिए, यानी कि उस कोर टीम के साथ में यहाँ पर जो डेवलपर्स हैं वो भी अपडेट्स के लिए वेट कर रहे हैं। And at the moment it's only possible, और फिलहाल ये तभी पॉसिबल हो सकता है to receive Pi coins from user to my dApp, यानी कि at the moment is only possible to receive Pi coins, यानी कि इस समय पर जो uh, इस समय पर ये तभी पॉसिबल हो सकता है पाई कॉइन को रिसीव करना फ्रॉम यूज़र्स, यानी कि जो यूज़र्स हैं to my dApp, but I can't send coins to other to you the users with the S D K. पर मैं यहाँ पर जो है अपने पाई कॉइन्स को किसी को सेंड नहीं कर सकता बाय एस डी के, यानी कि एस डी के के साथ या विद द S D K की, यानी कि एस डी के के साथ में किसी और यूज़र को यहाँ पर फिलहाल जो है कोई कॉइन जो सेंड नहीं कर सकता। ये तभी पॉसिबल हो सकता है जैसा कि यहाँ पर कहा गया है, जब यहाँ पर अपडेट्स के ऊपर वर्क जो है फाइनलाइज की अनाउंसमेंट की जाए या फिर जो भी वर्क किए जा रहे हैं उसका एक फाइनल जो है आउटपुट निकल करके आए। सो एट द मोमेंट ये सिर्फ तभी पॉसिबल हो सकता है जब यहाँ पर एस डी के जो है वो कहीं ना कहीं इंटीग्रेट इसके साथ में किया जाए। So I can only talk for me, तो फिलहाल मैं सिर्फ अपने लिए ही बात कर सकता हूँ, but for but for my project it is too less, but मेरे प्रोजेक्ट के लिए ये बहुत ही कम है। Smart contracts are future things, जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो भविष्य की चीज़ें हैं। We developers must also wait, हम जो डेवलपर्स हैं हम सभी को फ़िलहाल वेट और इंतज़ार भी करना चाहिए to realise more than the simplest transaction, जिससे कि हम ये रियलाइज़ कर सकें कि जो सिंपल ट्रांजैक्शन है उससे कहीं ज़्यादा हमको जो है आ, आ, वो उसका एडवांटेज हम लोगों को देखने को मिले। तो उसके लिए हम जो डेवलपर्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ अभी इंतज़ार ही कर सकते हैं to realise more than the simplest transaction. इसके बाद यहाँ पर बायबेटर की तरफ से hey I work on the developer relation side for the core team. तो यहाँ पर हाय बोला है बाइट बेटर ने कि मैं यहाँ पर जो है काम कर रहा हूँ डेवलपर रिलेशन साइड कोर टीम की तरफ से या फिर कोर टीम के लिए। But we don't have an update, पर हमारे पास यहाँ पर कोई अपडेट नहीं है एस डी के के लिए फ़िलहाल के समय पर, फॉर you, आप सभी के लिए। But we did upgrade the stellar core, stellar core version of the mainnet, पर हम यहाँ पर stellar कोर वर्जन को अपग्रेड कर चुके हैं for the main net of the main net, यानी मेन नेट का जो stellar कोर वर्जन है उसको हम लोग अपग्रेड कर चुके हैं टू वर्जन 18 वेरियास, यानी कि जो वर्जन 18 है, whereas the testnet was on version 15, यानी कि जो वर्जन 15 था उससे अब हम वर्जन 18 में अपग्रेड कर चुके हैं। So this bring many new possible features, और ये जो है यहाँ पर और ज़्यादा नए फीचर्स जो है वो आ, लाने की संभावना रखेगा, which we can build on in the future, जिसको हम आगे चल करके भविष्य में बना सकते हैं। उसके बाद लास्ट जो रिप्लाई है वो है deep swag, the team is working on getting the inactive, जो टीम है वो फ़िलहाल काम कर रही है कि किसी तरीके से जो इनएक्टिव पायनियर्स हैं उनको वापस लाया जा सके mining थ्रू अलर्ट्स, जो अलर्ट्स है या नोटिफिकेशन है उसके ज़रिए। But I don't know if email is being planned, पर मुझे ये नहीं पता कि इसमें जो है ईमेल भी अगर ऐड किया गया है या ईमेल को भी यहाँ पर प्लान किया गया है आ, उन इनएक्टिव यूज़र्स को दोबारा से पाई प्लेटफॉर्म या मेन स्ट्रीम के ऊपर लाने के लिए। तो ये दोस्तों सारा डिस्कशन था ओवरऑल, अलग-अलग जो है इसके अंदर सवाल थे और जो जवाब थे वो भी कुछ अलग-अलग जो कोर टीम की तरफ से मेंबर रहेंगे उनकी तरफ से यहाँ पर कुछ 2 से 3 लोगों की तरफ से यहाँ पर आ, लोगों के सवालों के हिसाब से यहाँ पर जवाब जो है दोस्तों हमें इसके अंदर देखने को मिले। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर, बाकी उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके के नए नए फीचर्स आने की संभावना है, आई I mean mean, नए नए फीचर्स आने की संभावना है, किस तरीके के आएंगे उसका भी आइडिया नहीं है। लेकिन यहाँ कोर टीम जो है काफ़ी चीज़ों पर वर्क कर रही है और कंटिन्यूसली हर तरीके से जो, जो भी यहाँ पर हम लोगों को प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, जैसे फॉर एग्जांपल कि जो इनएक्टिव यूज़र्स हैं उनको वापस लाने के लिए भी पाई कोर टीम या Pi network टीम सोच सकती है, ये मैंने नहीं सोचा था। लेकिन उसके ऊपर भी दोस्तों यहाँ पर बहुत ही आ, जो है एक बोल सकते हो कि इसको भी मतलब कहीं ना कहीं इन्होंने प्रायोरिटी दी है और इसको भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर माना है पूरे प्रोजेक्ट के अंदर। इसी वजह से दोस्तों यहाँ पर जो इनएक्टिव यूज़र्स हैं उनको Pi network के अंदर वापस लाने के लिए भी यहाँ पर इनकी प्लानिंग है, नए नए फीचर्स ऐड करने की यहाँ पर इनकी प्लानिंग है। तो दोस्तों यहाँ पर ओवरऑल प्रोजेक्ट के अंदर जो भी चीज़ें मैं देख, देख रहा हूँ, जो भी डेवलपमेंट मैं देख रहा हूँ, वो हर किसी के बेनिफिट और जो भी लोगों की प्रॉब्लम है उसके हिसाब से जो है यहाँ पर हर एक चीज़ ये खुद से इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो है कोर टीम या Pi network टीम जो है वो यहाँ पर सभी चीज़ें सोचते हुए यहाँ पर इस प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस को तेज़ी में लेकर के आ रही है और आने वाले समय में बहुत जल्द हम दोस्तों यहाँ पर इस कॉइन की एक वर्थ वैल्यू हम लोगों को देखने को मिलेगी। तो keep mining, keep referring, keep educating yourself दोस्तों। और आगे दोस्तों इसी तरह की अपडेट्स लेने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही साथ अगर कोई भी आपकी क्वेरी है आप मुझे कमेंट सेक्शन या इंस्टाग्राम पर जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई अपडेट, नई जानकारी, किसी और नई अपॉर्चुनिटी के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय पाई।